कम मेहनत में कुछ हल्का फुल्का हेल्दी नाश्ता बनाना हो तो आप इस पोहा के हेल्दी कटलेट की रेसिपी को ज़रूर बनाएं। ये शाम को चाय के साथ खा सकते हैं, नाश्ते में खा सकते हैं और आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। सिंपल रेसिपी है, बनाना बहुत आसान है। ना हम इसमें कुछ मैदा यूज़ करेंगे, ना ही बाइंडिंग के लिए कॉर्नफ्लोर। एकदम एक चम्मच तेल में बनाएंगे और टिफ़िन में बच्चों को ये बहुत ही पसंद आता है।
तो चलिए आज की ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
पोहा का हेल्दी नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप पोहा लिया है। मैंने यहाँ पे बारीक वाला पोहा लिया है, आप इसमें मोटे वाले पोहे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है ना कि पोहे को पानी से धो लेना है। इससे क्या होगा, पानी एब्जॉर्ब करके पोहा जो है वो थोड़ा नरम हो जाएगा, फिर हम उसे मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, मैंने इसे ऐसे जालीदार बर्तन में डाल दिया है। इसके ऊपर डाल देंगे हम पानी, यानी पानी से हमें धो लेना है। आप चाहिए तो सेम प्रोसेस नल के नीचे भी कर सकते हैं। बस सारे पोहे जो है ना वो भीग जाने चाहिए। ये देखिए, अब हम इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे तो एक्स्ट्रा पानी जो है वो भी निकल जाएगा और पोहा हमारा फूल भी जाएगा और हमने धोने का भी काम कर लिया है, तो तीनों काम इस प्रोसेस में हो जाता है। 10 मिनट बाद हम देखेंगे कि पोहा यहाँ पे नरम हो चुका है। ये देखिए, तो अब हम क्या करेंगे, इसे एक बड़े बर्तन में डाल देंगे। तो यहाँ पे ले चलते हैं इसे और एक बड़े बर्तन में हम इस पोहे को ऐसे डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें सब्जियां डालेंगे। तो सब्जियों में मैंने चार बड़े चम्मच बीट रूट डाल दिया है। बीट रूट को घिस ले। दो बड़े चम्मच अब बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल दें। चार बड़े चम्मच हम बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। सारी सब्जियों को बारीक काटें और गाजर बीट रूट को घिस ले। चार बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे गाजर डाला है। एक छोटी चम्मच Chilli flakes डाल दें। एक छोटी चम्मच हम इसमें मिक्स्ड हर्ब या फिर Oregano डाल दें। आप इसमें हरी मिर्च या फिर धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इसके बाद इन सबको अच्छे से मिला देंगे। जैसे जैसे सारी चीज़ें मिक्स करेंगे पोहा भी ऐसे मैश होता जाएगा और इसके बाद इसका एक अच्छा सा मिक्सचर रेडी हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, हथेलियों को तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसके बाद इसका कटलेट बना लेंगे। आप चाहिए तो इसमें आलू भी डाल सकते हैं, उबला हुआ आलू मैश करके डाल सकते हैं। मैंने इसमें बाइंडिंग के लिए कुछ भी नहीं डाला है, बस पोहा, सब्जियां और मिक्स्ड हर्ब, Oregano और नमक का इस्तेमाल किया है ताकि ये हेल्दी रहे। अगर ये बाइंडिंग आपका नहीं हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा बेसन ऐड कर सकते हैं, लेकिन पोहा मैश होने के बाद बहुत ही अच्छे से ऐसे बन जाता है। ये देखिए, तो आप चाहिए तो प्लेन टिक्की बना सकते हैं या फिर इसके अंदर चीज़ स्टफ़ कर सकते हैं। चीज़ स्टफ़ करने के लिए आप चाहिए तो चीज़ क्यूब्स या फिर अगर आपके पास नहीं है तो ये स्लाइसेस भी ऐसे फोल्ड करके डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दोनों तरीका आपको दिखाती हूँ कि आप चाहिए तो इसके प्लेन कटलेट बनाएं या फिर चीज़ को ऐसे फोल्ड करके इसके अंदर ऐसे रख के किनारों को एक जगह लेके इसे बंद कर दें। ये देखिए, हम इसे डीप फ्राई नहीं करने वाले हैं तो चीज़ जो है वो ऐसे भी बाहर नहीं आएगा। ये देखिए, इस तरीके से। तो इसी तरीके से हम सारे कटलेट्स जो है वो बना लेंगे।
तो cutlet हमारे बन के तैयार है। अब हम चलते हैं इसे पकाने के प्रोसेस में। तो हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। तो इसके लिए तवे पे थोड़ा सा तेल या घी लगाएं। ये देखिए बहुत ही कम, अच्छे से स्प्रेड कर दें और इसके बाद ये cutlet रख देंगे। आप चाहिए तो इन्हें एयर फ्राई या बेक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़े से तेल में आप दोनों साइड से इसे अच्छे से पका लें। जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाए तो दो तीन बार आपको पलटना पड़ेगा। ध्यान रहे बहुत ज़्यादा पकाने से चीज़ जो है वो मेल्ट होके धीरे धीरे बाहर आने लगेगा, तो उस लेवल तक आपको नहीं जाना है, उसके पहले ही इसे निकाल लेना है। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम आप चाहिए तो थोड़ा कम कर दें और ये हमारा cutlet जो है वो दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन दिख रहा है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। आप इन cutlet को नाश्ते में दे सकते हैं, शाम की चाय के साथ खा सकते हैं या फिर बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, उन्हें बहुत पसंद आता है। तो गर्मा गर्म खाएंगे तो चीज़ बहुत ही अच्छा लगता है और ठंडा होने के बाद भी चीज़ इसमें ऐसे वापस सेट हो जाता है। ये देखिए, तो बच्चों को कोई भी चीज़ी आइटम पसंद होता है तो आप उन्हें ये बना के दे सकते हैं। तो आप इस हेल्दी कटलेट की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा।